Hello students, welcome to my channel super study classes. बच्चों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कक्षा दो के Hindi लिटरेचर का तीसरा चैप्टर। यह एक बहुत ही रोचक कहानी है, बीरबल की चतुराई। इस कहानी में हम लोग पढ़ेंगे कि बीरबल ने किस तरह से अपनी चतुराई से, अपनी बुद्धि से कठिन से कठिन समस्या का समाधान किया और अपनी बुद्धिमानी की छाप राजा अकबर और दरबारियों पर छोड़ा। जैसा कि आप जानते हैं, अकबर और बीरबल के किस्से बहुत मशहूर हैं और बीरबल को उनकी चतुराई के लिए, उनकी हाजिर जवाबी के लिए जाना जाता है। राजा बीरबल जो हैं, वो बादशाह अकबर के दरबार में एक सलाहकार हैं अकबर के, और वो राजा अकबर की हर समस्या का समाधान करते हैं, उन्हें सलाह देते हैं। और जो कठिन से कठिन समस्याएँ होती है, जिसे को, कोई भी समाधान जिसका नहीं ढूंढ पाता है, उसे बीरबल चुटकी बजाते ही ढूंढ लेते हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए पढ़ते हैं इस सुंदर कहानी को और समझते हैं बीरबल की चतुराई को। एक बार अकबर ने बीरबल की बुद्धिमानी की परीक्षा लेने का निश्चय किया। उन्होंने अपनी अंगूठी उतारकर एक दरबारी की जेब में रखवा दी और दरबारियों से कहा, बीरबल को इस बात का पता न लगने पाए। जब बीरबल दरबार में पहुँचे तब अकबर ने बीरबल से कहा, बीरबल, आज मेरी अंगूठी पता नहीं कहाँ खो गई है। जब मैं नहाने जा रहा था तो कमरे में रखकर गया था, जरा उसे ढूँढने में मेरी मदद कर दो। मदद मतलब सहायता। बीरबल ने कहा, जो आज्ञा महाराज, लेकिन आपको मेरे कुछ सवालों के जवाब देने होंगे। जवाब मतलब उत्तर, आंसर, ठीक है। अकबर बोले, हाँ हाँ जरूर पूछो। बीरबल ने कहा, आपने वह अंगूठी कहाँ रखी थी? फिर अकबर ने कहा, मैंने उसे अपने कमरे में एक छोटी सी अलमारी में रखी थी। बीरबल ने कहा, जहाँ पना, मैं वह जगह देखना चाहता हूँ। अकबर बोले, हाँ हाँ क्यों नहीं। फिर बीरबल ने कहा, मैं चाहता हूँ मेरे साथ सभी दरबारी भी उस कमरे में चले। अकबर ने कहा, ठीक है, जैसा तुम चाहते हो वैसा ही होगा। दरबारियों के साथ अकबर और बीरबल उस कमरे में पहुंचे। बीरबल ने बादशाह द्वारा बताई गई अलमारी के पास गए और उस पर कान लगाकर कुछ सुनने की कोशिश करने लगे। बादशाह मतलब होता है राजा।
अकबर ने जब बीरबल को अलमारी से कान लगाकर कुछ सुनने की कोशिश करते हुए देखा तो अकबर ने बीरबल से पूछा, बीरबल, ये तुम क्या कर रहे हो? बीरबल ने कहा, जहाँ पना कुछ सुनने की कोशिश कर रहा हूँ, यह अलमारी मुझसे कुछ कह रही है। अकबर हंसकर बोले, क्या यह अलमारी तुम्हें चोर का नाम बता रही है? बीरबल ने कहा, नहीं हजूर, लेकिन यह अलमारी मुझसे कुछ कह रही है। अंगूठी चुराने वाले की दाढ़ी में तिनका है। तिनका मतलब घास का छोटा सा टुकड़ा, ठीक है? अकबर ने कहा, आश्चर्य से, अकबर ने आश्चर्य से कहा, दाढ़ी में तिनका? बीरबल ने कहा हाँ हजूर। बीरबल की बात सुनकर वह दरबारी घबरा गया, जिसके पास अंगूठी थी। उसने सोचा कि कहीं दाढ़ी में तिनका होने के कारण वह पकड़ा न जाए, इसलिए तुरंत अपनी दाढ़ी पर हाथ फिराया। हाथ फिराया मतलब हाथ घुमाया, ठीक है? बीरबल को इसी बात का तो इंतज़ार था। उसने उस दरबारी को ऐसा करते देख लिया, यानी अपने दाढ़ी पे हाथ फिराते हुए उस दरबारी को बीरबल ने देख लिया। बीरबल ने कहा, महाराज, आपके बगल में जो आदमी खड़ा है, उसी के पास आपकी अंगूठी है। अकबर तो इस बात को जानते ही थे, इसलिए उन्हें कोई हैरानी नहीं हुई। हैरानी मतलब आश्चर्य। उस दरबारी ने अंगूठी निकालकर बादशाह को दे दी और फिर जैसे ही वह दरबारी पकड़ा गया तो उसने अंगूठी निकालकर राजा अकबर के हाथ में रख दिया। अकबर, बीरबल, वास्तव में मैं तुम्हारी बुद्धि की परीक्षा ले रहा था। तब फिर राजा अकबर ने बीरबल से कहा कि बीरबल, मैं तो वास्तव में तुम्हारी बुद्धि की परीक्षा ले रहा था कि तुम इस परीक्षा में पास हो पाते हो कि नहीं। बीरबल तब अकबर से पूछते हैं तो क्या मैं उस परीक्षा में सफल हुआ? अकबर ने कहा हाँ बीरबल, तुम वास्तव में बुद्धिमान हो। तो देखा बच्चों आपने किस तरह से बीरबल ने अपनी बुद्धि का, अपनी सूझबूझ का इस्तेमाल किया और फटाक से चोर को पकड़ लिया। इसीलिए कहा जाता है चोर की दाढ़ी में तिनका। जिसको जो कोई गलत काम करता है ना, उसे हमेशा यह शंका रहती है कि उसकी गलती पकड़ी ना जाए, जैसा कि उस दरबारी ने किया। जैसे ही बीरबल ने कहा कि चोर के दाढ़ी में तिनका होता है, वैसे ही दरबारी ने अपनी दाढ़ी पे हाथ घुमाना शुरू कर दिया और वह पकड़ा गया। तो इस प्रकार इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है कि बुद्धिमान को हमेशा सम्मान मिलता है और राजा बीरबल जो थे वो बहुत ही बुद्धिमान थे, बहुत ही सूझबूझ रखते थे और वो चुटकी बजाते ही किसी भी समस्या का समाधान ढूंढ लेते थे। तो कैसी लगी आपको यह कहानी हमें comment करके जरूर बताइए। अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी है तो फिर वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को एक्टिव कर लीजिए ताकि आने वाली सभी कहानियों की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हमारे साथ बने रहने के लिए और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।